अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Dr Sahar Chawla right at your service. इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने लगी हूँ कि आप अपनी डेली रूटीन में ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे आपको क्रेविंग्स कम हो, आपको भूख कम लगे, आपकी एपेटाइट सप्रेस हो और आपका जो हंगर हार्मोन है ग्रेलिन, उसको आप थोड़ा टेम कर सकें। सबसे पहली चीज़, सबसे पहला कंपोनेंट जो आपकी डाइट में इंक्लूडेड होना चाहिए, आप समझते हैं कि कार्ब्स सबसे ज़्यादा होने चाहिए, फिर प्रोटीन होना चाहिए, फिर फैट होना चाहिए। नहीं, कभी आपने अगर बायोकेमिस्ट्री की किताब खोलें, साइंस की किताब खोलें, तो आपको हमेशा उसमें असेंशियल और नॉन असेंशियल प्रोटीन्स भी नज़र आएंगे, असेंशियल यानी अमाइनो एसिड्स और नॉन असेंशियल फैटी एसिड्स भी नज़र आएंगे। कहीं असेंशियल और नॉन असेंशियल कार्ब्स नज़र नहीं आएंगे because your body has the ability, आपकी बॉडी कार्बोहाइड्रेट्स के बगैर रह सकती है और उसको वो बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए होते हैं। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट में से हमारे पास जिस कंपोनेंट का सबसे ज़्यादा थर्मोजेनिक इफेक्ट ऑफ फूड होता है, यानी प्रोटीन एक ऐसा खाना है जिसको हम खाते हैं तो वो अपनी ही कैलोरीज को इस्तेमाल करता है अपने आप को ही हज़म करने के लिए। 25 से 30% अपनी ही कैलोरीज, और ये खासकर एनिमल प्रोटीन, क्योंकि animal protein high quality protein होता है, plant based protein low quality protein होता है। एनिमल प्रोटीन जब आप लेते हैं, रेड मीट लेते हैं, वाइट मीट लेते हैं, अंडे लेते हैं, तो उसमें एबिलिटी होती है अपनी ही 30% एनर्जी को इस्तेमाल करने की कि वो उसको हाजमे में यूज़ कर दे और आपका कैलोरी बर्निंग प्रोसेस जो है वो तेज़ करता है। दूसरी चीज़, आपके पास सबसे ऊपर आपकी डाइट में प्रोटीन होना चाहिए और मोस्टली आपके पास प्रोटीन जाके बॉडी में ग्लूकोनियोजेनेसिस में नहीं जाता अनलेस एंड अनटिल प्रोटीन का टेक बहुत ही एक्सेसिव नहीं है। ग्लूकोनियोजेनेसिस वो पाथवे है जिससे बॉडी में आपके पास कार्ब्स और ग्लूकोज सिंथेसाइज होता है। प्रोटीन जब आपके पास जिस्म में जाता है वो एंजाइम्स बनाने के काम आता है, वो हार्मोन्स बनाने के काम आता है, वो दिमाग के न्यूरोट्रांसमीटर्स बनाने के काम आता है, वो सेल के रिसेप्टर्स यानी एंटीनाज बनाने के काम आता है ताकि वो डिफरेंट सिग्नल्स जो हैं वो उसको कैच कर सके, वो बॉडी के फंक्शंस रेगुलेट करने के काम आता है, वो आपका मसल प्रोटीन बनाने के काम आता है। जवानी की निशानी क्या है कि बॉडी में फैट कम हो और मसल ज़्यादा हो। तो प्रोटीन जब आप ज़्यादा लेते हैं आप अपनी बॉडी की मसल सिंथेसिस बूस्ट कर रहे हैं, अनलेस एंड अनटिल उसका बहुत एक्सेसिव टेक नहीं है तो वो ग्लूकोज सिंथेसिस की तरफ नहीं जाता है और ये आपकी कार्बोहाइड्रेट क्रेविंग जो है वो भी रिड्यूस करता है। मैंने पहले भी एक बार बात की थी कि नाश्ते में अपने पास प्रोटीन ज़रूर रखा करें, 2 अंडे ज़रूर लिया करें। नाश्ते में जो लोग अंडे ले लेते हैं वो इस बात से अग्री करेंगे कि उसके बाद पूरा दिन आपको शुगर और कार्बोहाइड्रेट्स की क्रेविंग नहीं होती। सेकेंड जो चीज़ आपकी डाइट में इंक्लूडेड होनी चाहिए, गुड फैट। प्लीज़ देसी घी से ना भागें, अंडे की जर्दियों से ना भागें, नारियल के तेल से ना भागें, जैतून से ना भागें, बादामों से और सीड से ना भागें। ये सब अल्लाह ताला फैटी फिश से ना भागें, ये सब अल्लाह ताला की बनाए हुए गोश्त की चर्बी से ना भागें। गुड फैट्स हैं। कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन में से खाने का जो कंपोनेंट आपके पास इंसुलिन स्पाइक नहीं करता है, ब्लड शुगर लेवल को डिस्टर्ब नहीं करता है, वो है ही आपके पास गुड फैट। आपके पास हंगर क्रेविंग्स कब होती है, शुगर क्रेविंग्स कब होती है, भूख कब लगती है? जब ब्लड शुगर ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो, तो वो किस चीज़ से ऊपर नीचे होता है? सफ़ेद ब्रेड से ऊपर नीचे होता है, बेकरी से ऊपर नीचे होता है। जो आप नाश्ते में क्रॉसेंट्स खाते हैं, आप बेकरी खाते हैं, आप पास्ता खाते हैं, आप डोनट्स खाते हैं, आप पाइज खाते हैं, लेकिन आप कहते हैं कि नहीं हम होल ग्रेन ग्लूटेन फ्री देसी घी की चपाती नहीं खाएंगे, वो हमें मोटा कर देगी, और आप जाके बेकरी में क्रॉसन खाएंगे जो एक्चुअली आपको मोटा कर रहा है। बहरहाल मैं आपको ये बताती चलूँ कि मैंने पाकिस्तान में अपना premium gluten free multi grain आटा लॉन्च किया है जो कि वाकई ग्लूटेन फ्री है और उसके साथ साथ मैंने अपना किनवा फ्लावर भी लॉन्च किया है जो कि ग्लूटेन फ्री भी है, थायराइड पेशेंट्स के लिए भी है। और आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान का बेहतरीन हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक, आप सब जानते हैं, काउ देसी घी, कोकोनट ऑयल और ऑलिव ऑयल मेरी वेबसाइट पर अवेलेबल है। जो यूट्यूब वाली ऑडियंस है, इस वीडियो में जो पट्टी में लिंक आ रहा है W W W dot holistic wisdom by Sahar Chawla dot com, वहाँ से जाकर ऑर्डर कर सकते हैं। जो फेसबुक वाली ऑडियंस है, इस वीडियो में अपॉइंटमेंट्स वाले फ़ोन नंबर के नीचे लिंक आ रहा है W W W dot holistic wisdom by Sahar Chawla dot com, वहाँ से जाकर ऑर्डर कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट्स के लिए मेरा नंबर सिर्फ यही है जो इस वीडियो में मौजूद है, zero three two one nine four three six zero six nine. इसके अलावा मैं किसी नंबर पर अपॉइंटमेंट्स बुक नहीं करती। अपॉइंटमेंट का तरीकाकार ये है कि आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करें, एक दिन के अंदर रिप्लाई आएगा, एक हफ्ते के अंदर की अपॉइंटमेंट मिल जाएगी, सब्र किया करें। दूसरी बात मैं आपको ये बताने लगी थी, एप्पल साइडर विनेगर, सेब का सिरका, hundred percent organic raw apple cider vinegar with mother. ये आपके पास ज़बरदस्त किस्म का एपेटाइट सप्रेसेंट है। अब बहुत साल हो गए हैं, मेरी आदत है कि मैं इसकी जो तीन चार कतरे हैं पानी के एक ग्लास में नाश्ते से तीस मिनट पहले स्ट्रॉ के साथ ले लेती हूँ। ये आपके पास कैसे एपेटाइट को सप्रेस करता है? वैसे एपेटाइट को सप्रेस करता है जैसे आपके पास फैट एपेटाइट को सप्रेस करता है, आपके पास ब्लड शुगर स्पाइक्स नहीं होने देता है। और एप्पल साइडर विनेगर बहुत बेहतरीन तरीका है और टिप है उन सब लोगों के लिए जो अपना टमी फैट जो है उसको बर्न करना चाहते हैं। इसके साथ साथ अपनी डाइट में हेल्दी फाइबर इंक्लूड करें। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैंने अपने मल्टीग्रेन आटे का नाम लिया, वो भी आपके पास हेल्दी फाइबर है। फाइबर भी एक तरह का कार्बोहाइड्रेट होता है, लेकिन वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होता है। वो ये सफ़ेद डबल रोटी, सफ़ेद आटे और पास्ते की जगह सिंपल कार्बोहाइड्रेट नहीं होता जो आपके ब्लड के शुगर को डिस्टर्ब करे। उसमें ये एबिलिटी होती है, जैसे अगर आप ग्लूटेन फ्री मल्टीग्रेन आटा लेते भी हैं, जैसे कि आप दलिए लेते भी हैं, जैसे कि आप हरी सब्जियों के सैलड्स लेते भी हैं, उसमें ये एबिलिटी होती है कि वो आपके स्टमक में जाके खाने के साथ एक जेल बना लेते हैं और पानी को रोक के रखते हैं और डाइजेशन के प्रोसेस को स्लो डाउन कर देता है। स्टमक की एम्प्टिंग देर से होती है और उसके साथ साथ आपकी आंतों को गुड बैक्टीरिया से भी प्रोवाइड करता है और एक्सेसिव कोलेस्ट्रॉल और टॉक्सिन्स को भी एक्सक्रीट करने में मदद करता है। एक बहुत बेहतरीन तरीका एपेटाइट को सप्रेस करने का ये भी है, मैं आपको बताऊं, आपका जो हंगर और थर्स्ट सेंटर है ना दिमाग में, वो ओवरलैप करते हैं। अक्सर आपको प्यास लगी होती है लेकिन आपको लग रहा होता है कि जैसे आपको भूख लगी है। जब भी भूख लगे पहले पानी के दो ग्लास पी के देखें, अगर बीस मिनट तक आपकी भूख गायब हो जाती है इसका मतलब है कि आपको प्यास लगी थी, आपको भूख नहीं लगी थी। अगर बीस मिनट तक आपकी भूख गायब नहीं होती है इसका मतलब है कि आपको भूख ही लगी थी। और बेस्ट तरीका ये है कि पानी के ग्लास में आप एक टीस्पून किसी भी hundred percent organic green powder का डाल लें। तीन ग्रीन पाउडर्स तो मेरे भी अवेलेबल हैं, चाहे तो मुझसे भी ऑर्डर कर सकते हैं। आपको पानी भी मिलेगा और फाइबर भी मिलेगा। आंवला, बिटर मेलन और मोरिंगा पाउडर जो है वो मेरा भी अवेलेबल है। एक्सरसाइज, सुबह के टाइम अर्ली वॉक, ये भी बेहतरीन एपेटाइट सप्रेसेंट है। एक्सरसाइज जो है वो आपके दिमाग में एक एंटी हंगर मॉलिक्यूल को एक्टिवेट कर देती है, जो कि प्रॉपर बायोकेमिस्ट्री की तहकीक की गई है। दो केमिकल्स लैक्टेट और फिनाइल एलानिन का मिक्सचर है और साथ आपके हंगर हार्मोन ग्रेलिन को भी सप्रेस करती है। I hope ये वीडियो आप लोगों के बहुत काम आएगी। I see you all again with yet another informational video. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।